Hello and welcome student. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग सब बढ़िया होंगे। मैं Honey Kumar आपको स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल सब्जेक्ट एजुकेटर में। आज हम लोग इस लेक्चर में कंप्लीट करेंगे Ncert class 6 Maths का चैप्टर 4 Basic Geometrical Ideas का Exercise 4.3। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो Exercise 4.3 बनाने से पहले इसमें देखना होगा कौन-कौन सा टॉपिक्स इस एक्सरसाइज में आता है। तो इस Exercise 4.3 में हम लोग का एक ही टॉपिक्स आता है जिसका नाम है एंगल्स। तो एंगल्स के बारे में समझेंगे, जो कि पेज नंबर हम लोग का 78 79 Ncert page number angles दिया गया है, वो आता है Exercise 4.3 में। तो सबसे पहले उसे समझेंगे, तब नेक्स्ट हम लोग बनाएंगे Exercise 4.3। अब देखिए, जैसे कि यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन है name the angles in the given figure. तो यहाँ पे हम लोग को नेम करना है एंगल्स का जो कि गिवन फिगर में है। तो यहाँ पे हम लोग समझेंगे पहले हम लोग एंगल्स क्या होता है, इसका डिफिनेशन, इसको कैसे बनाते हैं, इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और इसका क्या-क्या प्रॉपर्टी है और interior exterior of the angles पढ़ेंगे। उसके बाद ही हम लोग बना पाएंगे Exercise 4.3 को, आ, समझ पाएंगे 4.3 को। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे एंगल्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पे हम लोग एंगल्स हैं, तो यहाँ पे हम लोग जल्दी से एंगल्स के बारे में समझते हैं। An angle is made up of a two rays starting from a common end point. अब देखिए यहाँ पे एंगल हम लोग का मेड अप ऑफ है, दो रे से बना हुआ है जिसका एक ही कॉमन पॉइंट है। ये देखिए इंपॉर्टेंट वर्ड है, दो रे से बना हुआ है और उसका एक ही कॉमन एंड पॉइंट है। अब बहुत लोग को, बहुत स्टूडेंट को आप लोग को रे नहीं पता होगा रे क्या है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग का रे समझते हैं। अब देखिए यहाँ पे दो रे के बारे में क्या है। तो रे क्या होता है, एक रे क्या होता है, एक लाइन का पोर्शन होता है कि जिसका हम लोग का एक इनिशियल पॉइंट होता है। इसे क्या कहते हैं हम लोग, इनिशियल पॉइंट। इनिशियल पॉइंट एक, एक पॉइंट होता है जिससे हम लोग का रे निकलता है, लाइन निकलता है, और ये हम लोग का जाते ही जाता है, इन्फिनाइट तक जाते जाता है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, ए बी। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, रे बोलते हैं। इसको हम लोग रे बोलते हैं। अब यहाँ पे हम लोग को बोला एंगल बोला गया है दो या दो से ज्यादा रे, दो या दो से ज्यादा रे। अब ये हम लोग का एक रे है, एक पॉइंट से, इनिशियल पॉइंट से निकल रहा है रे ए बी, ये हम लोग का क्या है, एक रे है। अब यहाँ पे बोला है दो रे से बना हुआ जिसका एक ही कॉमन एंड पॉइंट हो। अब यहाँ पे हम लोग ड्रॉ करते हैं, देखिए एक हम लोग का एक इनिशियल पॉइंट है, एक रे निकल रहा है जीरो, और यहाँ पे दो, देखिए एक दो रे निकल गया, ये हम लोग का दो रे, इसको हम लोग ए ले लिए, इसको हम लोग बी ले लिए। इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, एंगल्स बोलते हैं, जिसका दो रे निक-, दो रे हो और उसका एक कॉमन एंड पॉइंट हो। ये हम लोग का क्या है, ये हम लोग का कॉमन एंड पॉइंट है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, वर्टेक्स कहते हैं, वर्टेक्स।
वर्टेक्स कहते हैं। और ये हम लोग का दो कॉमन पॉइंट है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एंगल्स बोलते हैं, एंगल्स, एंगल्स। अब देखिए जैसे यहाँ एग्जांपल में देख रहे हैं, यहाँ पे हम लोग का दो रे है जिसका एक कॉमन पॉइंट जिसे वर्टेक्स कहते हैं। अब यहाँ पे हम लोग डेली लाइफ में एग्जांपल में देखते हैं और एंगल्स क्या होता है, समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए जब भी हम लोग क्लॉक देखते होंगे वो कुछ ना कुछ हम लोग का एंगल्स बनाता ही रहता होगा। उसके पास दो रे होता है, आ, क्लॉक में देखते होंगे दो, आ, दो स्टिक काटे रहते हैं, तो यहाँ पे हम लोग का एक रे, तो यहाँ पे कुछ ना कुछ हम लोग का एंगल्स बनाते रहता है और दो रे है, इसका एक कॉमन एंड पॉइंट होता है सेंटर में। अब जैसे कि यहाँ पे हम लोग बोर्ड देखते होंगे, क्रॉस बोर्ड देखते होंगे, ट्रैफिक साइन बोर्ड देखते होंगे, तो यहाँ पे देखिए हम लोग का जो ट्रायंगल होता है ये हम लोग का कुछ ना कुछ एंगल्स बनाया हुआ रहता है। तो इसको हम लोग डेली लाइफ एग्जाम्पल में देख सकते हैं एंगल्स के बारे में। अब यहाँ पे समझते हैं, the two rays forming the angles are called arms of a side. अब देखिए दोनों रे को क्या बोलते हैं, इस दोनों रे को हम लोग क्या बोलते हैं, आर्म्स ऑफ द साइड कहते हैं, आर्म्स ऑफ द साइड्स। इसको क्या बोलते हैं, arms of the side. The common end point is vertex of the angle. अब दो भी जो भी कॉमन एंड पॉइंट होता है ये क्या होता है, वर्टेक्स ऑफ द एंगल होता है। अब इसको हम लोग कैसे लिखते हैं, here angles is formed by the ray O A. अब ये हम लोग का जो एंगल बना है, फॉर्म्ड हुआ है, वो ए रे से बना है और ये हम लोग का ओ बी रे से बना है। The name of the angle is angle A O B और B O A, keeping the vertices in the middle. अब इसको हम लोग इस तरीका से लिखते हैं, इसको हम लोग दो रे से बना हुआ है, रे है। अब ये हम लोग इसको किस तरीका से लिखते हैं, इसको हम लोग लिखते हैं angle A A O B, A O B, जो भी हम लोग का मिडिल में रहता है वो वहां पे ओ लिखाएगा। देखिए यहाँ पे, एंड इसको और लिखते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, और एंगल बी ओ ए, हम लोग एंगल्स को इस तरीका से लिखते हैं। तो आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा एंगल्स के बारे में। अब यही हम लोग का लिखना था, नेम करना था पहला क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पे 4.3 में, हाँ, name the angles in the given figure. अब ये हम लोग का फिगर है, इसमें हम लोग को नेम लिखना था। हम्म, तो यहाँ पे हम लोग का ये फिगर है, यहाँ पे कौन-कौन सा एंगल होगा, तो यहाँ पे लिखते हैं, देखिए यहाँ पे एंगल ए है, एंगल बी है, एंगल सी, एंगल डी। तो ये यहाँ पे हम लोग इसी का हम लोग नेम लिखना है। तो यहाँ पे हम लोग नेम लिखते हैं, नेम द एंगल्स। तो यहाँ पे हम लोग का एंगल ए है, एंगल बी है, एंगल सी है और यहाँ पे एंगल डी है। आप लोग इस तरीका से भी लिख सकते हैं। और जो अभी पीछे पड़े थे यहाँ पे हम लोग इसको हम लोग मेनली इस तरीका से लिखते हैं, ये भी हम लोग का करेक्ट है। हम लोग मेनली लिखते हैं इस तरीका से, एंगल ए को कैसे लिखते हैं, एंगल ए को कैसे लिखते हैं, angle D A B, D A B, एंगल बी को क्या लिखते हैं, एंगल ए बी सी लिखते हैं, angle A B C. Angle C को क्या लिखते हैं, एंगल बी सी डी। और यहाँ पे हम लोग डी को क्या लिखते हैं, एंगल सी डी ए। तो ये, ये हम लोग का नेम लिख दिए। तो पहला नंबर हम लोग का बन गया। आई होप आप लोग को समझ में आया होगा कैसे हम लोग एंगल्स का नेम लिखते हैं। नेक्स्ट हम लोग बनाएंगे, देखिए यहाँ पे question number 2, in the given diagram name the points. अब देखिए यहाँ पे हम लोग का डायग्राम है in, in the interior of the और in the exterior of the. अब देखिए एंगल्स में हम लोग को एक और टॉपिक्स पढ़ना है, जैसे इंटीरियर ऑफ द एंगल्स और एक्सटीरियर ऑफ द एंगल। तो इसे सबसे पहले समझेंगे, फिर इसके बाद ही हम लोग बना पाएंगे क्वेश्चन नंबर 2। तो देखिए यहाँ पे हम लोग का है, हम लोग अभी जो पढ़े थे एंगल्स के बारे में, अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक क्या था, इंटीरियर ऑफ द एंगल और एक्सटीरियर ऑफ द एंगल। तो इसे समझेंगे। अब देखिए इंटीरियर क्या होता है, इंटीरियर मतलब होता है किसी बॉक्स के अंदर, किसी चीज़ के अंदर, और एक्सटीरियर मतलब होता है किसी चीज़ के बाहर। तो यहाँ से हम लोग समझ सकते हैं, यहाँ से हम लोग रिलेट कर सकते हैं इंटीरियर ऑफ द एंगल्स को। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का है, हाँ, तो यहाँ पे हम लोग का देखिए एंगल्स है, यहाँ पर देखिए the interior of the angle is bounded by the arms of a angle. ये हम लोग का बाउंड है आर्म्स ऑफ ए एंगल। तो ये वाला एंगल है, तो इंटीरियर हम लोग सबसे पहले देख रहे हैं, तो एंगल ए ओ बी, तो इसके अंदर भी जितना भी कोई भी पॉइंट होगा, जैसे ये हम लोग का जैसे पॉइंट है डी, तो ये हम लोग का क्या हो जाएगा, इंटीरियर ऑफ द एंगल हो जाएगा। इसको हम लोग और अच्छी तरीका से क्वेश्चन नंबर 2 में देखेंगे, 4.3 का क्वेश्चन नंबर 2। तो ये है, तो इसके अंदर भी कोई भी पॉइंट रहेगा डी ई एफ, तो ये हम लोग कहलाएगा इंटीरियर ऑफ द एंगल कहलाएगा। अब यहाँ पे इसका opposite exterior of the angle क्या होता है, is the region that lets lies outside the angle, जो कि आउटसाइड रहे, मतलब ये जो हम लोग का, अ, ट्रायंगल है इसके आउटसाइड्स, देखिए यहाँ पे हम लोग का जो रहेगा डी, ये क्या कहलाएगा, एक्सटीरियर ऑफ द एंगल कहलाएगा ई। तो ये सब हम लोग का एक्सटीरियर ऑफ द एंगल्स कहलाएगा। अब देखिए X in the interior of the angle, तो ये हम लोग का होता है एक्सटीरियर ऑफ द एंगल। तो यही चीज हम लोग का टेबल में लिखा हुआ है, डी और ई हम लोग का क्या है, एक्सटीरियर ऑफ द एंगल है। अब इसको हम लोग, अ, और अच्छी तरीका समझने के लिए हम समझते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में। हम्म, अब देखिए यहाँ पे in the given figure name the points, तो यहाँ पे हम लोग को पॉइंट्स नेम करना है। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग का ये इंपॉर्टेंट है, ये फिगर, इसको समझना होगा।
ये फिगर है हम लोग का, in the interior of the angle D O E. तो यहाँ पे हम लोग को, हम लोग का डी ओ ई कहाँ है, डी ओ ई, तो डी ओ ई मतलब ये वाला डी ओ ई इसके इंटीरियर में, मतलब इसके अंदर, तो यहाँ पे हम लोग का देखिए इसके हम लोग का अंदर हो जाता है ये। तो यहाँ पे हम लोग का पहला आंसर क्या आ जाएगा, इसके इस, इस ट्रायंगल के अंदर हम लोग का इंटीरियर हम लोग का क्या है, ए है, तो यहाँ पे हम लोग का ए हो जाएगा आंसर। फिर हम लोग नेक्स्ट बनाते हैं in the exterior of the E O F. अब देखिए एक्सटीरियर मतलब आउटसाइड द ट्रायंगल, तो एक्सटीरियर देखते हैं यहाँ पे angle E O F, E, E O F मतलब ये वाला ई ओ एफ, तो इसके आउटसाइड वाला जितना भी पॉइंट होगा ये हम लोग का क्या हो जाएगा, एक्सटीरियर हो जाएगा ऑफ ई ओ एफ। तो यहाँ पे बी नंबर लिखेंगे। तो देखिए इसके आउटसाइड में हम लोग का है सी नंबर है, तो यहाँ पे सी कॉमा, अब, अब देखिए इसके आउटसाइड में हम लोग का, इस ट्रायंगल के आउटसाइड में हम लोग का और कौन कौन आउटसाइड है, देखिए यहाँ पे एंगल ए और एंगल डी है, तो यहाँ पे हम लोग का सॉरी डॉट ए और डॉट डी है, तो ये वाला भी हम लोग का आ जाएगा इसमें। तो यहाँ से हम लोग का बी नंबर भी हो गया। सी नंबर देखते हैं, यहाँ पे C number on angle E O F. अब देखिए यहाँ पे ऑन एंगल ई ओ एफ, तो ई ओ एफ कहाँ पे है, तो ये हम लोग का ई ओ एफ है, ये हम लोग का क्या है, एंगल ई ओ एफ। अब यहाँ पे बोल रहा है ऑन ई ओ एफ, तो यहाँ पे ये जो एंगल है, इस जो लाइन है, इस लाइन पे जितना भी पॉइंट है उसे लिख देंगे हम लोग। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग कौन कौन सा पॉइंट है, एंगल ई, बी पॉइंट है, ओ है और एफ पॉइंट है। तो यहाँ पे हम लोग का आंसर हो जाएगा सी नंबर। इस एंगल पे जितना भी पॉइंट है ई, बी, ओ और एफ, ये हो जाएगा आंसर हम लोग का, क्योंकि यहाँ पे बोला है ऑन एंगल ई ओ एफ, मतलब इस एंगल के लाइन पे कौन जितना भी पॉइंट है ये हम लोग का हो जाएगा आंसर सी नंबर। तो अब आते हैं हम लोग का नेक्स्ट नंबर सी नंबर। अब देखिए ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट क्वेश्चन है, आप लोग को समझने में थोड़ा सा आप लोग को टाइम लग सकता है, बट यहाँ पे आप लोग को समझा दे। देखिए यहाँ पे draw rough diagrams of two angles such that they have. अब देखिए यहाँ पे हम लोग को रफ डायग्राम ड्रॉ करना है जिसके पास दो दो एंगल से बना हो, ऐसा रफ डायग्राम, डायग्राम ड्रॉ करना है जो कि two angles such that they have. और यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन दिया गया है, तो दो एंगल्स कैसे होता है, देखिए यहाँ पे ये होता है एक एंगल्स और ये होता है हम लोग का दो एंगल्स, मतलब इस दोनों एंगल से हम लोग को क्वेश्चन बनाना है, रफ डायग्राम ड्रॉ करना है। पहला है one common in, one point in common, मतलब दो एंगल्स, दो एंगल्स ऐसा ड्रॉ करना है जिसका एक ही कॉमन पॉइंट हो। फिर नेक्स्ट में हम लोग का टू पॉइंट्स इन कॉमन, फिर इसी तरीका से हम लोग को पहले ए नंबर बनाते हैं वन पॉइंट्स इन कॉमन। तो देखिए यहाँ पे हम लोग का डायग्राम, अब देखिए यहाँ पे हम लोग का दो एंगल है। अब देखिए यहाँ पे समझिए, दो एंगल है जिसका एक ही कॉमन पॉइंट होना चाहिए। तो देखिए ये हम लोग का है एक कॉमन पॉइंट और यहाँ पे हम लोग का दो एंगल है, एंगल वन है और एंगल टू है। मतलब ऐसा रफ डायग्राम ड्रॉ करना है जिसका दो एंगल हो और उसका एक ही कॉमन एंड पॉइंट हो। तो ये हम लोग का हो जाएगा zero is the common point between angle C O D angle A O B. तो ये हो जाएगा हम लोग का पहला आंसर। तो धीरे धीरे आप लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा। अब इसी तरीका से यहाँ पे बोला है टू पॉइंट्स इन कॉमन, मतलब ऐसा रे डायग्राम ड्रॉ करना है जिसका दो पॉइंट है, कॉमन पॉइंट है। तो इसको हम लोग हटाते हैं। अब हम लोग का सेकंड नंबर क्या है, टू पॉइंट्स इन कॉमन। तो देखिए यहाँ पर टू पॉइंट्स इन कॉमन। अब देखिए यहाँ पे ऐसा हम लोग को दो एंगल्स ड्रॉ करना है जिसका दो कॉमन पॉइंट्स हो। अब देखिए यहाँ पे हम लोग का दो एंगल्स ड्रॉ हो गया, एक ये रहा एंगल्स और ये एंगल दो रहा, और इसका हम लोग का दो कॉमन पॉइंट होना चाहिए। देखिए देखिए यहाँ पे ये हम लोग का क्या है, दो कॉमन पॉइंट्स ओ और बी। देखिए O and B are common points between angle A O B, दोनों में ओ बी आ रहा है, ए ओ बी और बी ओ सी। तो यहाँ से क्लियर हो गया, यहाँ पे टू, यहाँ पे हम लोग रफ डायग्राम ड्रॉ कर लिए। अब इसी तरीका से हम लोग का थर्ड, अब इस यहाँ पे हम लोग क्या स्मार्ट वर्क करेंगे। अब देखिए यहाँ पे थ्री नंबर कैसे बनाएंगे, थ्री पॉइंट्स इन कॉमन। अब यहाँ पे हम लोग का एक पॉइंट यहाँ पे हम लोग डाल देंगे तो ये हम लोग का थ्री कॉमन पॉइंट हो जाएगा। चलिए इसे भी बना लेते हैं। हम्म, हम्म। अब देख लीजिए यहाँ पे, हाँ, दो एंगल्स होना चाहिए जिसका तीन कॉमन पॉइंट होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का दो एंगल है और तीन कॉमन पॉइंट। देखिए O E B, O E B are common points between angle A O B और एंगल बी ओ सी। तो यहाँ से क्लियर हो गया थ्री पॉइंट्स इन कॉमन और दो एंगल से बन गया हम लोग का। फिर हम लोग नेक्स्ट आते हैं फोर पॉइंट्स। अब देखिए यहाँ पे आप लोग को लग रहा होगा फोर पॉइंट, तो सिंपल है। अब देख लीजिए यहाँ पे हम लोग का दो एंगल है, एंगल और एक, और इसका चार कॉमन पॉइंट होना चाहिए। तो एंगल ओ ई डी और ए, ये हम लोग का क्या है, चार कॉमन पॉइंट्स है। इसी तरीका से डी नंबर भी कंप्लीट हो गया होगा, कंसेप्ट आप लोग को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा आई होप। अब आते हैं हम लोग का question number E, one ray in common. अब देखिए यहाँ पे ऐसा दो एंगल्स बनाना है जिसका एक ही रे कॉमन हो, बिल्कुल इजी है। देखिए अब देख लीजिए यहाँ पे हम लोग का दो एंगल है और एक रे कॉमन होना चाहिए। तो यहाँ पे रे क्या है, रे कौन सा है, रे हम लोग का देखिए ये हम लोग का रे है, ओसी हम लोग का रे है, OC is a common ray between angle A O B O C और एंगल ए ओ सी। तो यहाँ से आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर थ्री एक एक करके, पहले one point, two point, three point, four point और वन रे इन कॉमन दो एंगल्स का। तो आई होप आप लोग को समझ में आया होगा एक्सरसाइज 4.3। जय हिंद, जय भारत।